Hello students, maths class six exercise three point three question number two. Using divisibility test determine which of the following numbers are divisible by four and by eight. Divisibility test use करना है और आपने बताना है जो नीचे Numbers गिवन है वो by four and by eight से डिविजिबल है या नहीं। तो ए पार्ट सोल्व करते हैं। First of all A part में हमें स्टेटमेंट गिवन है 572। 572 को हमने ये बताना है कि 4 से डिविजिबल है या नहीं। तो फर्स्टली 4 से हम बताने के लिए क्या करते हैं, Divisibility test में आपने पढ़ा होगा इंट्रोडक्शन में भी कि जब 4 से Divisibility test चेक करते हैं किसी नंबर का तो लास्ट के 2 डिजिट उठाते हैं और उनको डिवाइड करके देखते हैं कि 4 से डिविजिबल है या नहीं। अगर वो 2 डिजिट 4 से डिविजिबल है तो नंबर भी क्या होगा, 4 से डिविजिबल होगा। तो लास्ट के 2 डिजिट है 72, 72 को 4 से डिवाइड करते हैं तो 4 वन जा 4 माइनस किया 3 ऊपर से 2, 4 8 जा 32, रिमाइंडर बचा है 0, यानी कि 4 से पूरा पूरा डिवाइड है तो नंबर भी क्या होगा, 4 से डिविजिबल होगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे यस कि नंबर क्या है जो 472 है 4 से डिविजिबल है। Now by eight, by eight से Divisibility test चेक करने के लिए हम लास्ट के 3 डिजिट लेते हैं। यहाँ पे तो क्या है नंबर में 3 डिजिट ही है, तो इन तीनों डिजिट को उठाओगे 8 से डिविजिबिलिटी, 8 से डिवाइड करके देखोगे, 8 7 जा 56, माइनस करेंगे 1, हाँ जी 12, 12 8 की टेबल में नहीं आता, एट, एट वन जा एट, माइनस करेंगे 4, रिमाइंडर बच रहा है यहाँ पे। यहाँ पे अगर 0 आता है रिमाइंडर 0 आता है तो वो क्या होता है पूरा पूरा वो नंबर क्या होता है 8 से डिविजिबल होता है। लेकिन यहाँ पे अगर रिमाइंडर बच जाता है तो नंबर 8 से डिविजिबल नहीं है, तो हम कहेंगे no. Now B part, B part में, अ, स्टेटमेंट गिवन है seventy two thousand seven lakh twenty six thousand three hundred fifty two, ये स्टेटमेंट गिवन है बी पार्ट के लिए। हम यहाँ पे क्या करेंगे, 4 से Divisibility test में क्या करते हैं, लास्ट के 2 डिजिट उठाते हैं। लास्ट के 2 डिजिट है यहाँ पे 52, उनको चेक करते हैं कि 4 से डिविजिबल है या नहीं। 5 माइनस फोर, वन, टू, फोर थ्री जो ट्वेल्व, रिमाइंडर बच गया 0, तो यानी कि ये जो नंबर है वो क्या है, 4 से डिविजिबल है, तो हम कहेंगे यस। नाउ बाई 8 में क्या करते हैं, लास्ट के 3 डिजिट लेते हैं। लास्ट के 3 डिजिट, डिजिट है यहाँ पे 352, उनको 8 से डिवाइड करेंगे और चेक करते हैं अगर रिमाइंडर 0 आता है तो नंबर भी क्या होगा, 8 से डिविजिबल होगा। एट फोर जा थर्टी टू, माइनस यहाँ पे बच गया 3, ऊपर से 2 लेके आए, एट फोर जा थर्टी टू, रिमाइंडर बच गया 0, तो हम कहेंगे कि ये भी क्या होता है 4 से डिविजिबल है, रिमाइंडर 0 बचा है, यानी कि लास्ट के 3 डिजिट भी 8 से डिविजिबल है, तो यहाँ पे 0 रिमाइंडर आया, तो हम कहेंगे कि नंबर क्या है 8 से डिविजिबल है। Now C part, C part के लिए स्टेटमेंट हमें गिवन है 5500। यहाँ पे लास्ट के, अ, बाई 4 में चेक करेंगे तो लास्ट के 2 डिजिट उठाते हैं, लास्ट के 2 डिजिट हैं 0, तो 0 क्या होते हैं 4 से डिविजिबल होते हैं, क्योंकि 4, अ, जीरो, जीरो, जीरो ही रिमाइंडर बचेगा, तो हम कहेंगे यस करके दिखाने की जरूरत नहीं है। अब ला-, जब बाई 8 में क्या करेंगे, लास्ट के 3 डिजिट उठाएंगे, लास्ट के 3 डिजिट है 500, 8 से डिवाइड करेंगे, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स तो ज़्यादा होते हैं, एट सिक्स एट सिक्स जा forty eight, fifty minus forty eight two बच गया, ऊपर से ज़ीरो लेके आएँगे। ट्वेंटी तो एट की टेबल में नहीं आता, यहाँ पे रिमाइंडर बच रहा है फोर, तो हम क्या कहेंगे, ये नंबर क्या नहीं है, एट से डिविजिबल नहीं है। नाउ जो डी पार्ट है, डी पार्ट की स्टेटमेंट हमें गिवन है सिक्स थाउज़ेंड। सिक्स थाउज़ेंड में लास्ट के क्या है, टू डिजिट ज़ीरो है, तो हम क्या कहेंगे, नंबर क्या है, फोर से डिविजिबल है, क्योंकि फोर ज़ीरो ज़ीरो ही होता है, रिमाइंडर आपका ज़ीरो ही बचेगा। तो हम क्या कहेंगे, यहाँ पे नंबर क्या है, फोर से डिविजिबल है। और बाई एट में क्या करेंगे, लास्ट के थ्री डिजिट लेंगे, लास्ट के थ्री डिजिट क्या है, ज़ीरो है, तो यहाँ पे भी क्या होगा, नंबर फोर एट से भी डिविजिबल होगा, क्योंकि लास्ट के थ्री डिजिट भी यहाँ पे क्या है, ज़ीरो है। अब now E part, E part ले लेते हैं। ई पार्ट की स्टेटमेंट हमें गिवन है twelve thousand one hundred fifty nine. Twelve thousand one hundred fifty nine में लास्ट के टू डिजिट उठाएँगे और हम उन्हें फोर पे फोर से डिवाइड करेंगे। फोर से डिवाइड करेंगे तो आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे रिमाइंडर बचेगा, क्योंकि इसका जो वंस प्लेस है वहाँ पे नाइन है। नाइन है, नाइन क्या होता है, ओड नंबर, और फोर की टेबल में कभी भी ओड नंबर नहीं आता, तो हमें यहाँ से डिवाइड करने से पहले ही पता है कि जो यहाँ पे कुछ ना कुछ रिमाइंडर बचेगा, पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा, क्योंकि फोर की टेबल में कभी भी वंस प्लेस पे ओड नंबर नहीं आता, तो यहाँ पे रिमाइंडर बचेगा, तो हम कहेंगे नो। आप डिवाइड करके भी चेक कर सकते हो इसे। Now same as it is हम 159 लास्ट के थ्री डिजिट क्या है यहाँ पे 159, एट से हम क्या लेते हैं, एट से डिवाइड divisibility चेक करने के लिए लास्ट के थ्री डिजिट उठाते हैं, तो हमने उठाया 159। इसको हमने एट से डिवाइड करके देखना, आप डिवाइड करके भी देख सकते हो, लेकिन ये भी चेक कर सकते हो कि एट की टेबल में भी वन प्लेस पे कभी भी और ऑड नंबर नहीं आता। यहाँ पे नाइन क्या है, ऑड नंबर है, आप डिवाइड भी करके चेक कर लो, इसे डिवाइड करके देख लो आप, एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन होते हैं, तो यहाँ पे एट वन जा एट बच गया सेवन, नाइन, एट नाइन जा सेवेंटी टू, माइनस करेंगे तो यहाँ पे कुछ ना कुछ क्या हो रहा है, रिमाइंडर बच रहा है सेवन, सेवन रिमाइंडर बच रहा है, तो हम यहाँ पे क्या कहेंगे कि ये नंबर क्या है, पूरा पूरा डिवाइड एट से नहीं होता, तो हम क्या कहेंगे, नो। Now F part की स्टेटमेंट हमें गिवन है fourteen thousand five hundred sixty, fourteen thousand five hundred sixty given है, तो बाई फोर से चेक करेंगे, लास्ट के टू डिजिट, लास्ट के टू डिजिट को फोर से डिवाइड करेंगे, सिक्सटी को फोर से डिवाइड करेंगे, फोर वन जा फोर, टू बच गया, ऊपर नीचे ऊपर से जीरो लेके आए तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, रिमाइंडर बच रहा है जीरो। अगर लास्ट के टू डिजिट फोर से पूरे पूरे डिवाइड हो रहे हैं, रिमाइंडर जीरो आ रहा है, तो नंबर भी क्या होगा, फोर से डिविजिबल होगा, तो हम कहेंगे यस के नंबर फोर से डिविजिबल है। Now by eight, by eight में लास्ट के थ्री डिजिट उठाते हैं नंबर के, थ्री डिजिट क्या है, five hundred sixty, five hundred sixty को एट से डिवाइड करेंगे, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, जी, जीरो लेके आए हैं तो जीरो यहाँ पे आ जाएगा और रिमाइंडर जीरो बचेगा, तो ये क्या है, पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, तो हम कहेंगे यस कि नंबर बाई एट से भी डिविजिबल है। नाउ जी के जी पार्ट, जी पार्ट की स्टेटमेंट हमें गिवन है twenty one thousand eighty four, इसमें फोर से डिविजिबल टेस्ट के लिए क्या करेंगे, लास्ट के टू डिजिट उठाएँगे, उनको फोर से डिवाइड करेंगे, फोर फोर वन जा फोर, ज़ीरो, रिमाइंडर ज़ीरो बच रहा है तो नंबर क्या है, फोर से डिविजिबल है, तो हम कहेंगे यस। नाउ बाई एट में क्या कहेंगे, बाई एट में क्या लेते हैं, लास्ट के थ्री डिजिट लेते हैं, उनको हम चेक करते हैं एट से डिविजिबल है या नहीं। आगे तो ज़ीरो ही है, एट वन जा एट, ज़ीरो बच गया, ऊपर से फोर लेके आए, डिवाइड नहीं हो रहा तो रिमाइंडर कितना बच रहा है, फोर बच रहा है, तो हम क्या कहेंगे नंबर क्या नहीं है, फोर से एट से डिविजिबल नहीं है, तो हम लिखेंगे नो। नाउ जी के बाद एच पार्ट, एच पार्ट में हमें स्टेटमेंट गिवन है three crore seventeen lakh ninety five thousand seventy two, ये गिवन है। यहाँ पे भी हम सेम यही रूल होगा, चाहे नंबर कितना भी बड़ा हो या छोटा हो, लास्ट के टू डिजिट चेक करते हैं, फोर से डिवाइड करके देखते हैं डिवाइड होते हैं या नहीं होते। फोर एट जा थर्टी टू, रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है, तो नंबर क्या है, फोर से डिविजिबल है, यानी कि दिस नंबर फोर से डिविजिबल है, क्योंकि यहाँ पे लास्ट के टू डिजिट को हमने डिवाइड किया तो रिमाइंडर ज़ीरो आया। और बाई एट से Divisibility test कैसे चेक करते हैं, लास्ट के थ्री डिजिट उठाते हैं, वो चेक करते हैं कि एट से डिविजिबल है या नहीं, आगे तो ज़ीरो ही है। एट नाइन जा सेवेंटी टू, रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है, तो यानी कि आंसर रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है, तो नंबर क्या है, एट से भी डिविजिबल है, तो हम लिखेंगे यस। नाउ जी के बाद, सॉरी एच के बाद आई पार्ट, आई पार्ट की स्टेटमेंट हमें गिवन है सेवनटीन हंड्रेड, सेवनटीन हंड्रेड में लास्ट के टू डिजिट ज़ीरो है, लास्ट के टू डिजिट ज़ीरो है, तो अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर ज़ीरो ही आने वाला है, तो हम कहेंगे यस ये नंबर क्या होता है, फोर से डिविजिबल है। और इसमें लास्ट के थ्री डिजिट लेते हैं, बाई एट में लास्ट के थ्री डिजिट हो गए सेवन, सेवन हंड्रेड, एट से डिवाइड करेंगे, एट, एट एट जा सिक्सटी फोर, एट एट जा सिक्सटी फोर, माइनस किया तो सिक्स बचा, ऊपर से ज़ीरो लेके आए सिक्सटी आया, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, यहाँ पे रिमाइंडर बच रहा है, तो नंबर क्या पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो रहा, तो हम क्या कहेंगे कि ये नंबर भी सेवनटीन हंड्रेड जो नंबर है वो भी क्या नहीं होगा, एट से पूरा पूरा डिविजिबल नहीं होगा। Now J part, J part, J part में स्टेटमेंट गिवन है two thousand one hundred fifty, one hundred fifty में लास्ट के टू डिजिट को चेक करते हैं बाई फोर में, फर्स्ट ऑफ ऑल फोर से डिवाइड करने के लिए, फोर से Divisibility test चेक करने के लास्ट के टू डिजिट उठाते हैं, फोर वन जा फोर, वन जीरो फोर टू जा एट, यहाँ पे रिमाइंडर बच रहा है टू, तो हम कहेंगे नौ की नंबर क्या है, फोर से डिविज, इससे डिविजिबल नहीं है, फोर से, और एट के लिए क्या करते हैं, लास्ट के थ्री डिजिट उठाते हैं, थ्री डिजिट है वन हंड्रेड फिफ्टी, और इससे चेक करने के लिए हम इसे एट से लास्ट के थ्री डिजिट को एट से डिवाइड करेंगे, सेवन जीरो एट एट जा एट एट जा सिक्सटी फोर, यहाँ पे बचेगा सिक्स, यानी कि रिमाइंडर बच रहा है, रिमाइंडर बच रहा है, तो हम क्या कहेंगे कि जो नंबर है एट से डिविजिबल नहीं है। हाँ जी स्टूडेंट्स, आप फोर के लिए क्या करोगे, हमेशा हमने फोर के लिए क्या किया, लास्ट के टू डिजिट को फोर से डिवाइड करके देखा, अगर डिवाइड होता है तो हम कहेंगे यस ये नंबर फोर से डिविजिबल है, और जब बाई एट से चेक किया तो हमने लास्ट के उसी, उसी सेम नंबर के जिसके हम चेक कर रहे हैं लास्ट के थ्री डिजिट उठा रहे हैं और चेक कर रहे हैं कि वो नंबर एट से डिविजिबल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, लास्ट के थ्री डिजिट अगर पूरे पूरे डिवाइड हो रहे हैं तो हम कहेंगे नंबर भी एट से डिविजिबल है। तो थैंक यू.